Top ten south movies पर दो वीडियोस बनाए और तुमने देखे। पार्ट वन और पार्ट टू इतने ज्यादा कमाल के थे कि लाखों लोगों ने देखे। तो ये रहा पार्ट थ्री। इस वीडियो में आपको अमेजिंग और एंटरटेनिंग साउथ इंडियन मूवीज बताऊंगा जो साउथ मूवी लवर्स को डेफिनेटली देखनी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
चलिए शुरू करते हैं।
ये मूवी एक नॉस्टैल्जिया है रोमांस के अंदर। इस कहानी के मेन किरदार है राम और जानू। राम जो कि एक ट्रेवल फोटोग्राफर है, काफी लंबे टाइम बाद में अपनी स्कूल के अंदर रिविजिट करता है। वहां पर उसे अपने दोस्त तो मिलते ही हैं, साथ में मिलती है जानू जो कि इसकी बचपन की स्वीट हार्ट होती है। उसने भी शादी नहीं की और हमारे राम ने भी शादी नहीं की। मूवी स्टार्टिंग में पंद्रह बीस मिनट तक थोड़ी स्लो चलती है, बोरिंग टाइप। इस मूवी को तुम अपने स्वीट हार्ट या फिर स्वीट हार्ट नी के साथ देख सकते हो। हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है। इजीली यूट्यूब पे देखने को मिल जाएगी। छियानवे सर्च कर लेना, हिंदी में अवेलेबल है, यूट्यूब पर ही देख सकते हो। फालतू की भेजामाजी नहीं करनी पड़ेगी। बाकी का वीडियो कल शूट करेंगे। दोस्त आ गया। बालों को थोड़ा सा इग्नोर करते हुए आगे बढ़ते हैं। ये मूवी थोड़ी सी पुरानी हो गई है, दो हज़ार चौदह में आई थी, लेकिन इसके अंदर जो इमोशंस हैं वो कभी पुराने नहीं हो सकते। तीन कजन्स की स्टोरी दिखाई जाती है जो एकदम बेस्ट फ्रेंड होते हैं, अर्जुन, दिव्या और कुटन। तीनों का एक ही ड्रीम है, बेंगलोर जाके वहां पे सेटल होना, और डेस्टिनी इन तीनों को ही बेंगलोर बुला लेती है। अब मूवी के अंदर काफी सारे फनी मोमेंट आते हैं, इमोशनल मोमेंट आते हैं, इनकी लाइफ के अंदर रिलेशनशिप टाइप प्रॉब्लम्स आती है और इनकी लाइफ में भी काफी सारी प्रॉब्लम्स आती है जो हमें काफी कुछ सिखाती है। मूवी के अंदर जितनी भी सिचुएशन दिखाई गई है वो दिल को टच कर देती है काफी बार। और मूवी के अंदर तुम्हें देखने को मिलेगा बेंगलोर जाने के बाद इनकी लाइफ किस तरह से चेंज होती है। मूवी का नाम है बेंगलोर डेज, यूट्यूब पर भी अवेलेबल है। समंता को तो तुम लोग जानते हो, काफी लोगों की क्रश भी है उनकी। एक काफी कमाल की फैंटेसी एंटरटेनमेंट मूवी बताता हूँ, मैंने काफी टाइम पहले देखी थी बट मुझे काफी पसंद आई थी। मूवी के अंदर सावित्री नाम की एक औरत होती है जो सत्तर साल की है, उसके लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स है और वो अपनी लाइफ से बिल्कुल भी खुश नहीं होती और उसकी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स है उसकी वजह से वो भगवान को गरिया रही होती है और भगवान सावित्री की सुन लेते हैं, उसकी लाइफ से सारी प्रॉब्लम्स हटा के उसको ट्रांसफॉर्म कर देते हैं एक चौबीस साल की खूबसूरत लड़की के अंदर। मूवी काफी बढ़िया एंटरटेनमेंट मूवी है, एक बार तो जरूर देख सकते हो, चाहो तो अपने परिवार के साथ भी देख सकते हो। मूवी का नाम है हे बेबी, सॉरी हे बेबी नहीं, हो बेबी। अब मैं दो मूवीज बताने वाला हूं, अगर तुम लोगों ने ये दो मूवीज नहीं देखी अभी तक तो भाई कॉन्ग्रेचुलेशन, ये मूवी तुम्हें सबसे पहले देखनी चाहिए, बेहतरीन एंटरटेनमेंट मूवी है। वैसे तो इस मूवी के ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया है, लेकिन मैं तुम्हें अभी बता देता हूँ। एक विंकी और वरुण नाम के दो बंदे होते हैं और दो खूबसूरत बहनें होती है जिनके साथ वो शादी कर लेते हैं और वो एक्सपेक्ट करते हैं रिस्पेक्ट अपनी वाइफ से, जो कभी किसी को नहीं मिलती। अब मूवी के अंदर तुम्हें देखने को मिलेगा विंकी और वरुण क्या क्या करते हैं अपनी वाइफ की रिस्पेक्ट अर्न करने के लिए कि वो रिस्पेक्ट करें, और हारिका और हनी जो इनकी वाइफ है वो किस तरह से इनकी इंसल्ट करती रहती है। और मूवी के बीच में एकदम से स्टोरी इतनी ज्यादा टर्न ले लेती है कि तुम्हारा इंटरेस्ट और बढ़ जाता है और ऐसा लगता है नई मूवी स्टार्ट हो गई। डेफिनेटली फैमिली के साथ में देख सकते हो। मूवी का नाम है F two fun and frustration. सच बता रहा हूँ, इस मूवी को देख के मजा ही आ जाएगा तुम्हें। अगली मूवी के बारे में बात करते हैं जो कोई और नहीं एफ टू का ही part F three fun and frustration है, बट कहानी और सिचुएशन दोनों ही बदल जाती है, सिर्फ और सिर्फ कैरेक्टर सेम रहते हैं। इस बार विंकी और वरुण सिर्फ और सिर्फ अमीर बनना चाहते हैं, कुछ भी कर कुरा के। वो बहुत सारी तिगड़म लगाते हैं अमीर बनने के लिए, लेकिन फिर भी नहीं बन पाते।
अमीर लड़की से शादी करते हैं ताकि उसकी जमीन जायदाद उसकी हो जाए, फिर अमीर बने, वो भी काम नहीं करता और बहुत सारी चीजें करते हैं जिससे कि वो अमीर बन पाए। और एंडिंग के अंदर तो भाई वो इतनी कुछ कर देते हैं जिसकी कोई लिमिटेशन ही नहीं होती। एक सवाल पूछना चाहूंगा, क्या तुम लोगों ने हीरो नंबर जीरो मूवी देखी है? अगर देखी है तो F three fun and frustration ऐसे समझ लो उसी का ही एक वंशज है। काफी सारी सिचुएशन के अंदर लॉजिक तो नहीं होता बट बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा होता है। बस इस मूवी को देखते टाइम अपना लॉजिक बंद कर देना, वरना भरोसा उठ जाएगा तुम्हारा फिजिक्स से। और सबसे बेहतरीन चीज, अपने पूरे परिवार के साथ देख सकते हो बिना कोई प्रॉब्लम के, समझ रहे हो ना, कुछ भी नहीं है ऐसा। बात करते हैं छठी मूवी के बारे में, कासमोरा। क्या तुम्हें ये नाम सुन के लग रहा है कि ये वाली मूवी तो मैंने अभी तक नहीं देखी? जब ये मूवी टीवी पर आ रही थी तब मैंने अपनी फैमिली के साथ में बैठ के देखी थी बिना एक्सपेक्टेशंस के, ना मुझे नाम तक नहीं पता था। और भाई इतना ज्यादा हंसाती है ये मूवी की मुंह दर्द करने लग जाता है। कासमोरा नाम का एक बंदा होता है जो भूत पकड़ने का काम करता है, लेकिन किसी के कारणवश एक बहुत बड़े पुराने बंगले के अंदर जाके ये फंस जाता है, उसके अंदर लॉक हो जाता है और बहुत कुछ करने के बाद भी बाहर नहीं आ पाता। और वहां पर पांच सौ साल पुरानी आत्मा कैद होती है नायक की। सेम टाइम पे दो स्टोरी चलती है, एक तो पुरानी जब नायक को कैद किया गया था पांच सौ साल पहले, और एक दूसरी प्रेजेंट के अंदर जब कासमोरा उसके अंदर फंस जाता है। वैसे तो मूवी के अंदर बहुत कुछ है, इसका हिस्ट्री पार्ट भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, या फिर जिस तरह से प्रेजेंट किया जाता है वो काफी ज्यादा हाई क्वालिटी है। लेकिन इसको तुम लोग देख सकते हो सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए, भाई मजा ही आ जाता है नेक्स्ट लेवल। वैसे तो इसके अंदर आत्माओं के बारे में बात की जाती है, लेकिन ये बिल्कुल भी हॉरर नहीं है। मूवी का नाम है कासमोरा, हिंदी में अवेलेबल है, चाहो तो यूट्यूब पर भी देख सकते हो। अब बात करते हैं फाइनल मूवी के बारे में, मतलब सातवीं मूवी के बारे में। मैं पहले बता दूं, मैंने सोचा था दस मूवीज के बारे में मैं बात करूंगा, लेकिन ये वीडियो लिटरली डिले पे डिले होता जा रहा है। पहला वाला जो पार्ट था वो मैंने आठ तारीख को रिकॉर्ड किया था और अब डायरेक्ट ही हम चौबीस तारीख को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो समझ सकते हो। लिस्ट तो मैंने सोलह मूवीज की बनाई थी, मुझे तो आईपैड दिखाना था। सातवें नंबर पे है ट्रेंस मूवी। I hope मैं प्रोनाउंस सही कर रहा हूँ। बीजू नाम का एक बंदा होता है जो अपनी पढ़ाई वढ़ाई कंप्लीट करके नौकरी ढूंढने की कोशिश करता है, बट उसको नौकरी नहीं मिलती। लेकिन फाइनली उसे एक इंटरव्यू देने का मौका मिलता है और वो जब इंटरव्यू के लिए जाता है तब वहां पर उसे पता चलता है कि इंटरव्यू किसी जॉब के लिए नहीं, मोटिवेशनल स्पीकर के लिए है। और वो भी कोई संदीप माहेश्वरी जैसा मोटिवेशनल स्पीकर नहीं, रिलीजन मोटिवेशनल स्पीकर। मूवी की जो रीढ़ की हड्डी है, मेन कहानी, वो मैं बता के स्पॉइल नहीं करूंगा। अगर तुम्हें बहुत ही कमाल की एक्टिंग देखनी है तो डेफिनेटली तुम्हें ये वाली मूवी डेफिनेटली कंसीडर करनी चाहिए। इसी के साथ में जो डार्क ट्रूथ इसके अंदर देखने को मिलता है भाई साहब, उसको देखने के बाद मेरे को मेरे को इसके बारे में एक परसेंट भी नहीं पता था। उसके बाद मैंने जब यूट्यूब पे जाके सर्च वर्च किया उसके बारे में, तो मेरे को पता चला कि हाँ, इसमें जो भी दिखाया है वो ऑलमोस्ट सेम है, मतलब रियल है। पहले जो दो या तीन पार्ट्स हैं उसकी मैं लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर हमारी जो प्लेलिस्ट है वो जाके चेकआउट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वाले वीडियो के अंदर।